हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं डॉक्टर कृष्ण यादव और आज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है पशु चिकित्सा विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जिसके अंदर आता है मिल्क, लाइव स्टॉक, और जिसके अंदर हम सबसे पहले आज जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है कृत्रिम गर्भाधान, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। अरे आपने सबने सुन रखा होगा कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता क्या है। कृत्रिम गर्भाधान जिसको बोलते हैं अपन आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। अरे ऐसा कोई बच्चा होगा नहीं जिसने ये सुना नहीं हो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता क्या है। ठीक है, बस आपको सब कुछ पता है, बस साथ साथ में याद रखना है, साथ साथ में ध्यान रखना है, बस कुछ चीजों का जो आपको नहीं पता। ठीक है, इसको अपन क्या बोल देते हैं, इसको अपन एआई भी बोल देते हैं। ठीक है, अरे गांव में भैंसों के हैं, आजकल तो बकरियों में भी होने लग गई। ठीक है, एआई आपने देखी होगी। ठीक है, तो उसी की बात करते हैं। अभी एआई होती क्या है, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज। तो स्टूडेंट्स एआई होती क्या है कि अपन क्या करते हैं, जो टॉप क्वालिटी का बुल होता है उसका सबसे पहले अपन स्पर्म इकट्ठा करते हैं। स्पर्म जब इकट्ठा कर लिया अपन ने, स्पर्म इकट्ठा करने के बाद में अपन क्या करेंगे, उसको प्रोसेस करेंगे, उसकी जांच करेंगे। और जब प्रोसेस कर लेंगे, उसकी जांच कर लेंगे, उसको बाद में अपन क्या करेंगे, हिमकृत करेंगे। अरे हिमकृत के किसके अंदर करेंगे आप सबको पता है। अरे वो जो एक, जब कोई आप एआई करवाते होंगे तो एक जार लेके आता ना आपके पास डॉक्टर, तो उस जार के अंदर क्या होता है, लिक्विड नाइट्रोजन होता है, जिसको अपन एल एन टू बोलते हैं। उसके अंदर क्या करते हैं अपन, उसको हिमकृत कर देते हैं। और उसके अंदर हिमकृत कर दिया ना तो वो लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व रहता है, उसको लॉन्ग टाइम तक वो स्टोरेज रख सकते हैं उसको। ठीक है, और उसको फिर क्या करेंगे अपन, जब भी एनिमल हीट में आएगा उस टाइम पे सही जगह और सही समय पे, सही जगह मतलब कि ऐसे नहीं है कि पूरे जननांगों में कहीं भी छोड़ दिया, अरे नहीं, उसकी एक फिक्स जगह है और सही समय पर अपन क्या करेंगे, उसके अंदर ढाल देंगे या डिपॉजिट कर देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपन इसकी डेफिनेशन की बात करेंगे। तो डेफिनेशन क्या है कि कृत्रिम गर्भाधान विधि में उच्च कोटि के नर के वीर्य से,
वॉल्यूम आप ही चेक करते रहना फ्लक्चुएशन वहाँ। वो वजह से बच्चों के लिखने के लिए थोड़ा साइड में हट जाया करना कि बच्चों वीडियो पॉज करके लिख लो।
उच्च कोटि का जो वीर्य है, ठीक है, उच्च कोटि के जो जानवर हैं, ठीक है, तो उच्च कोटि के नर से वीर्य एकत्रित करके, उच्च कोटि के नर से वीर्य एकत्रित करके। तो बच्चों बेटा ये क्या है, एक हर स्टेप है एआई का पूरा एक स्टेप्स होते हैं। जो पहला स्टेप स्टार्ट हो गया वो क्या किया अपन ने, सबसे पहले क्या कर लिया, जो उच्च कोटि के नर हैं उनसे अपन ने सबसे पहले क्या किया, वीर्य एकत्रित किया। ठीक है, वीर्य एकत्रित करके क्या करेंगे अपन, उसकी पूर्ण रूप से जांच व परख के बाद सबसे पहले उसकी फिर जांच करेंगे अपन कि खराब तो नहीं है भाई, कहीं ऐसा तो नहीं है कि अपन ने एआई करवा भी दी और जानवर क्या हुआ, प्रेग्नेंट भी नहीं हुआ। अरे तो क्या हुआ, खुशियों में बाधा आ जाएगी। अपन ने सोचा कि ये बच्चे को जन्म देगी लेकिन वो तो नहीं दे पाएगी, तो दिक्कत हो जाएगी। तो फिर क्या कहेंगे अपनी सी जांच और परख करेंगे, और जांच परख के बाद प्रोसेस करके, ठीक है, प्रोसेस मतलब अरे उसकी स्ट्रा बनाएंगे ना, ऐसे थोड़ी ना कि सीमन कोई बोतल में पैक थोड़ी ना आता है, उसकी स्ट्रा देखी होंगी आपने, जब डॉक्टर यही करता है तो आपने सबने देख रखी होंगी। तो उस स्ट्रा के अंदर डालेंगे तो उसको क्या बोलेंगे अपन, उसको प्रोसेस करके फिर क्या करेंगे, तरल नाइट्रोजन में हिमकृत रूप में संरक्षित किया जाता है। तरल नाइट्रोजन में हिमकृत करके संरक्षित किया जाता है। अरे क्या है, स्पर्म भी एक क्या है, जान ही तो है रे, वो एक बच्चे का निर्माण करेंगी। अगर उसको अपन ने नाइट्रोजन में संरक्षित नहीं किया है, कमरे के तापमान पे ही रख दिया, तो क्या हुआ, वो तो मर जाएंगे, और मर जाएंगे तो क्या हुआ, एक नए जीव का निर्माण कैसे करेंगे। तो बेटा इसी पूरी प्रोसीजर को अपन क्या बोलेंगे, ठीक है, एआई। तो अपन ने क्या किया, देखो नाइट्रोजन में हिमकृत तो कर दिया, तो यहीं खत्म नहीं हो जाती एआई, इसके बाद भी तो अपन क्या करते हैं, इसके बाद भी क्या करेंगे अपन, कृत्रिम रूप से मादा के जननांगों में सही समय और सही स्थान पर ढाल दिया जाता है, तथा कृत्रिम रूप से, अरे कृत्रिम रूप से मतलब कि अपन खुद डाल रहे हैं ना, बुल से डायरेक्ट थोड़ी समागम करवा रहे हैं, तो कृत्रिम रूप से मादा के जननेंद्रियों में या जेनाइटल ऑर्गन में सही समय व सही स्थान पर डाल देते हैं। तो यही क्या हो गया, यही कृत्रिम गर्भाधान हो गया, ठीक है। तो इसका आप फटाफट लिखना चाहो तो लिख लो। तो देखो इसके अंदर दो तीन स्टेप हो गए। पहली स्टेप तो क्या हो गई कि अपन ने क्या किया, एकत्रित किया। एकत्रित करने के बाद उसकी जांच परख की, जांच परख करने के बाद उसको प्रोसेस किया, मतलब कि उसकी स्ट्रा बना ली। स्ट्रा बनाने के बाद में क्या किया अपन ने, उसको तरल नाइट्रोजन में हिमकृत कर दिया। और तरल नाइट्रोजन में हिमकृत करने के बाद उसको क्या करेंगे अपन, मादा के, जब भी मादा हीट में आएगी, ठीक है। तो सही समय का मतलब क्या है बेटा, ऐसे नहीं है कि हीट में आई नहीं मादा, अपन ने क्या किया स्पर्म डाल दिया तो कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो सही समय पर और सही स्थान पर, कि कहाँ बेटा, जननांगों के अलग अलग पार्ट होते हैं, जैसे सर्विक्स हो गया, गर्भाशय हो गया, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, गर्भाशय के अंदर उसको सीमन को ढाल देते हैं। ऐसे नहीं है कि अपन ने क्या किया, सर्विक्स में ही ढाल दिया पूरा पूरा, तो फिर बेटा मादा प्रेग्नेंट नहीं होगी, मादा बच्चे को जन्म देगी ही नहीं, ठीक है। तो ये होगी पहला काम। अब इसके अंदर अपन क्या करेंगे, अगली चीज कि ये सबसे पहले आइडिया आया किसके दिमाग में, ऐसा कौन वो बंदा था जिसके दिमाग में सबसे पहले आइडिया आया कि अपन ऐसे स्पर्म को इकट्ठा कर लें और उसके मादा के जननांगों में ऐसे बाहर कृत्रिम रूप से डाल दें। तो भाई साहब वो महान आदमी थे लेजारो स्प्लेंजानी, ठीक है। और किया भी किसमें, अरे गाय भैंस में नहीं किया, सबसे पहले एआई किसमें हुई थी, कुतिया में हुई थी। और वो भी कब, और अब बहुत समय पहले की बात है, राजा महाराजाओं के टाइम की, 1780 के टाइम की बात है, बहुत पहले एआई हो गई थी, ठीक है। तो सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान, सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान किस महान व्यक्ति ने किया भाई, उसका नाम था उनका लेजारो स्प्लेंजानी। अरे पंजाबी सिंगर जानी की बात नहीं हो रही भाई साहब, ये किसकी बात हो रही है, लेजारो स्प्लेंजानी ने। किसके अंदर किया, कुतिया में, ने कुतिया में। और कब किया, अरे मैं कह तो रहा था ना 1780 में किया। लेकिन देखो सबसे पहले काम कुतिया भी हुआ, लेकिन कुतिया में अभी भी यही नहीं हो रही। किसके अंदर हो रही है मेनली, गाय भैंस, अब तो बकरियों के अंदर भी बहुत कॉमन होने लगी, ठीक है। तो ये सबसे पहले बात के लिए अपन ने किस भाई साहब ने किया। अब ये तो भाई साहब वर्ल्ड की बात हो गई, ये तो अपने देश के थोड़ी ना है, ये तो विदेशी बाबू हैं। तो फिर अपने देश में, भारत में सबसे पहले एआई किसने की? तो बेटा भारत में एआई करने वाले एक महान व्यक्ति थे, उनका नाम था डॉक्टर संपत कुमारन। अरे नाम बहुत ही संपत, अरे गांव में बहुत सारे नाम मिल जाते हैं संपत नाम के, तो याद रखना तो कोई मुश्किल मेरे को लगता नहीं भाई। तो भारत में सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान डॉक्टर संपत कुमारन ने किया। अगर एग्जाम में पूछ लें कि भारत में सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान किसने किया, गर्भाधान डॉक्टर संपत कुमारन ने। अब ये भी बात होगी, बोले गुरुजी ठीक है उन्होंने किया, लेकिन कब किया? तो बेटा उन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में, और वो भी कहां पे, एक डेयरी थी बेटा, उसका नाम क्या था, पैलेस डेयरी, मैसूर के अंदर थी वो, ठीक है, पैलेस डेयरी मैसूर में किया। तो देखो दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। अब मत कहना कि गुरुजी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें आपने बताई नहीं। तो दूसरी चीज इंपॉर्टेंट क्या हो गई कि सबसे पहले तो पूरे अगर वर्ल्ड की बात आए, इनको एक नाम और है लेजारो स्प्लेंजानी, इनको फादर ऑफ मॉडर्न एआई बोलते हैं, ठीक है। जो ऐसे ये भी लिख सकते हो आप यहां पे, इनको क्या बोलते हैं, फादर ऑफ मॉडर्न एआई, ठीक है। किसको बोलते हैं अपन, लेजारो स्प्लेंजानी को, ठीक है, फादर ऑफ मॉडर्न एआई। तो अपन ने क्या बात कर ली, अरे विदेशी बाबू की भी बात कर ली और देसी बाबू की बात कर ली। तो इसको क्या करो आप, इसको फटाफट आप लिख लो, ठीक है। फिर चलते हैं अपने आगे, जो इसका अगला स्टेप है। अब बोलो गुरु कहोगे गुरुजी अगला स्टेप कौन सा है? अरे तो अपन क्या किया, अभी तो बताया था कृत्रिम गर्भाधान का सबसे पहला स्टेप क्या हुआ। जब अगर अपन वीर्य एकत्रित करेंगे ही नहीं तो भाई साहब वीर्य को अपन ने स्ट्रा कैसे बनाएंगे और दूसरे एनिमल में ढालेंगे कैसे? तो बेटा ऐसे नहीं है कि गुरुजी कैसे भी वीर्य एकत्रित कर लो, बेटा वीर्य एकत्रित करने की हर एक जानवर में स्पेशल विधि है, ठीक है। तो उन विधियों के बारे में अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले वीर्य एकत्रण क्या लाड लो, यानी कि सीमन कलेक्शन।
तो सीमन कलेक्शन की सबसे पहले अपन बात करेंगे सांड के अंदर, ठीक है, कि सांड में सीमन कलेक्शन कैसे करते हैं। और वो गुरुजी हमने तो देखा ही नहीं, हमारे तो सीधा भैंस गाय को सांड के पास ही ले जाते हैं। अरे नहीं लाड लो, अब जमाना बदल गया है। तो उसमें कैसे करेंगे बेटा, जैसे जानवर की वेजाइना होती है वैसे ही क्या किया वैज्ञानिकों ने एक आर्टिफिशियल वेजाइना बना ली, ठीक है। वेजाइना क्या होती है, योनि, और आर्टिफिशियल बनाई तो कैसी, कृत्रिम योनि। बिल्कुल जैसे जानवर की वेजाइना होती है उतना ही उसमें तापमान रहेगा, उतना ही उसमें प्रेशर रहेगा, क्योंकि बेटा सीमन कलेक्शन के लिए प्रेशर और तापमान का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। तो वैसे ही वैज्ञानिकों ने क्या कर ली, एक कृत्रिम योनि बना ली, ठीक है। तो पहला मेथड तो कौन सा हो गया, कृत्रिम योनि। तो इसमें तो याद रखने की क्या जरूरत है भाई, डायरेक्ट समागम होगा तभी भी क्या करते हैं, योनि के अंदर सीमन छोड़ते हैं। और भाई साहब यहां क्या किया, योनि जैसी ही स्ट्रक्चर बना ली, जिसको अपन क्या बोल दिया, अगर बनाई अपन ने हाथ से तो वो कृत्रिम हो गई, तो कृत्रिम योनि। और बेटा सबसे खास बात क्या है इसके अंदर, आपको सुन के मजा आ जाएगा कि बेटा सबसे सरल और सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला वीर्य एकत्रण का तरीका है ये, किसके अंदर, सांड के अंदर, ठीक है। तो सबसे सरल क्यों भाई, अरे बहुत ईजी है इसको बनाना, इसको बनाने में ऐसा नहीं है कोई बहुत तगड़ी तगड़ी चीजें चाहिए, बिल्कुल ईजी है। एवं सबसे ज्यादा, अब सबसे इजी काम है भाई, आराम से अगर अपने को स्पर्म मिल रहा है तो अपन ज्यादा तगड़ी तगड़ी चीजें क्यों लेंगे, तो सबसे सरल है, और सबसे सरल है इसलिए क्या है, सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला तरीका है ये, काम में लिया जाने वाला तरीका, ठीक है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि सबसे सरल और सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला वीर्य एकत्रण का सांड में कौन सा तरीका है, तो बेटा सांड में सबसे तरीका इंपॉर्टेंट तरीका, सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला तो कृत्रिम योनि है। लेकिन और भी तरीके होते हैं इसके अंदर जिससे अपन वीर्य एकत्रित कर सकते हैं, तो कम से कम उनके नाम नाम तो अपने को पता होने ही चाहिए। तो नाम नाम में कौन सा, दूसरा आता है इलेक्ट्रो इजेकुलेशन। अरे बेटा नाम से पता लग रहा है, अगर आपको नहीं पता लग रहा तो मैं बता देता हूं। इलेक्ट्रो का मतलब होता है बिजली, पता है ना, इलेक्ट्रिक की बात करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हैं। और इजेकुलेशन मतलब कि सीमन वो इजेकुलेट कर देता है, ठीक है, स्खलित कर देता है। तो अपन क्या करते हैं, इसके अंदर बिल्कुल कम इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करते हैं, बिल्कुल ही कम वोल्ट का, ठीक है। बोलो गुरुजी इलेक्ट्रिसिटी से भी स्पर्म इकट्ठे कर लेते हैं, अरे बिल्कुल लाड लो, अरे जमाना भाई साहब बहुत एडवांस हो गया है, लेकिन ये काम का है नहीं, क्योंकि भाई साहब अगर आप इलेक्ट्रिसिटी दोगे, हल्का हल्का वोल्टेज दोगे, झटके दोगे, तो भाई साहब दर्द तो होगा ही, तो इसलिए इसको ज़्यादा काम में लेते नहीं। तो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल अपने को पढ़नी भी नहीं है, सिर्फ इसका नाम पता होना चाहिए। तीसरा स्पून या स्पॉन्ज मेथड।
बोले गुरुजी ये क्या हो गया? अरे नाम से बढ़ाइए, है कुछ चीज नहीं है। बोले गुरुजी कैसे? अरे नाम क्या भाई? स्पून। स्पून का मतलब क्या होता है? चम्मच। अरे क्या करते थे पहले, पहले क्या करते थे कि अगर किसी से चिढ़ होती थी ना गाँव में, तो वो क्या करते थे, पता लग गया ना कि अपनी घोड़ी को क्या करवाते थे, वो किसी घोड़े से मेट करवा लिया मान लो, उसका समागम करवा लिया, और घोड़े ने जो स्पर्म छोड़ा घोड़ी के अंदर, उसको चम्मच भर के निकाल लिया और दूसरी घोड़ी में डाके डाले। बताओ ऐसे ऐसे भी आदमी होते थे। तो बेटा चम्मच भर के बाहर निकाल लेते हैं उन स्पर्म को। क्या किया घोड़े ने, घोड़ी की वेजाइना के अंदर, योनि के अंदर जो सारा स्पर्म छोड़ा उसको चम्मच भर के निकाल लेंगे। लेकिन भाई साहब ऐसे थोड़ी ना पार पड़ेगी, इसलिए मेथड काम में ज्यादा आता नहीं है। स्पॉन्ज बेटा रुई होती है ना रुई, उसको भी क्या करते थे, डुबा के वेजाइना के अंदर डाल देते थे और उसको बाहर निकाल लेंगे। तो वेजाइना के अंदर डाल के बाहर निकालेंगे तो उसके अंदर कुछ स्पर्म आ जाते थे, ठीक है। तो ये मेथड भी इतना काम का है नहीं, क्योंकि इसके अंदर क्या होगा ना, तो इसके अंदर क्या होगा, बहुत ही ज्यादा इंप्योरिटीज आएगी, मतलब कि उसके अंदर म्यूकस भी आ जाएगा, श्लेष्मा भी आ जाएगा, तो कोई काम का है नहीं, तो इसको मेथड को ज्यादा काम में लेना नहीं है। और चौथा क्या हो गया, मसाज मेथड। इसमें बेटा एक ग्रंथि होती है बुल के अंदर जिसका नाम होता है क्या, सेमिनल वेसिकल, उसकी मसाज करते हैं। तो ये मेथड भी इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। तो आपको चार मेथड हो गए, पहला कृत्रिम योनि, इसको फटाफट साथ साथ में लिखते भी रहो आप। दूसरा हो गया इलेक्ट्रोइजेकुलेशन, तीसरा हो गया स्पून मेथड और चौथा हो गया मसाज मेथड। तो ये चार मेथड हो गए। और अगर पूछ लें कि सबसे ज्यादा काम में कौन सा लिया जाता है, तो आपको पता लग ही गया कौन सा लिया जाता है, कृत्रिम योनि। तो अपन ने बात कर ली है तो सांड से, अब अपन भेड़ से कर लेते हैं। बोले गुरुजी भेड़ से भी कोई इकट्ठा करता है क्या? अरे बिल्कुल लाड लो, अब तो भेड़ बकरी में भी एआई होने लग गई है। तो भेड़ में भी एआई कैसे करेंगे, उसका स्पर्म इकट्ठा करेंगे तभी तो एआई करेंगे। तो इसके अंदर बोलो गुरुजी इसके अंदर कैसे करेंगे? तो बेटा इसके अंदर भी ये भी सांड का भाई ही है, कोई ज्यादा फर्क है नहीं। बोलो गुरुजी कैसे? क्योंकि इसके अंदर भी जो सबसे सामान्य तरीका है और सबसे सरल तरीका है यो वो इकट्ठा करने का, क्या वीर्य एकत्रित करने का, वो कौन सा है, कृत्रिम योनि ही है। इसलिए ज्यादा टेंशन पालने की जरूरत है ही नहीं। तो इसमें पहला मेथड कौन सा हो गया, कृत्रिम योनि, यानी कि आर्टिफिशियल वेजाइना लिख लो या एवी भी लिख सकते हो इसको, आर्टिफिशियल वेजाइना या एवी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, अभी तो बताया आपको आर्टिफिशियल वेजाइना वाला कि सबसे सरल और सबसे ज्यादा काम मिले जाने वाला तरीका हो गया। कैसे, सांड की तरह ही है बेटा, तो इसमें तो ज्यादा याद करने की जरूरत है नहीं, तो इसको तो अपन क्या करते हैं फटाफट आपको मैं लिखाई देता हूं।
हाँ वो हाँ बताओ ये
सरल व सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला तरीका। तो बेटा अगर चाहे सांड में पूछ लो चाहे भेड़ में पूछ लो, दोनों में अगर पूछे कि सबसे सरल और सबसे आसान तरीका कौन सा है, तो वो क्या हो गया, कृत्रिम योनि। अरे कुछ है ही नहीं, योनि के समान ही बना दी अपन ने आर्टिफिशियली, वो क्या हो गया, कृत्रिम योनि। दो मेथड और बताए थे आपको पीछे, सेम टू सेम ही आपको यहां टिका देने हैं। वो कौन कौन सा, इलेक्ट्रो इजैकुलेशन। बोले गुरुजी अभी आपने बताया था कि वो झटका दे के, हाँ बिल्कुल सही है, याद आ गया आपको। देखो साथ साथ जो ध्यान से पढ़ लेगा ना, मैं कह रहा हूं भूल ही नहीं पाएगा। तो दूसरा मेथड क्या हो गया, इलेक्ट्रो इजेकुलेशन। और तीसरा कौन सा, अरे चम्मच यहां भी तो ढाल सकते हैं, हैं रुई यहां भी तो ढाल सकते हैं। तो तीसरा मेथड कौन सा हो गया, स्पून मेथड यानी चम्मच, और स्पॉन्ज मेथड। ठीक है, तो तीसरा मेथड कौन सा हो गया, स्पून मेथड या स्पॉन्ज मेथड। ठीक है, अब स्पून मेथड और स्पॉन्ज मेथड को क्या कर सकते हो आप, ये भी लिख सकते हो कि समागम के पश्चात योनि से वीर्य एकत्रण, क्योंकि अपन क्या कर रहे हैं बेटा, चम्मच से क्या कर लिया, समागम हो गया, उसके बाद चम्मच डाल के वीर्य निकाल लिया। बताओ, तो इसमें आप अगर हिंदी में आता है ना, कई बार ऐसे भी लिखा हुआ जाता है, समागम के पश्चात योनि से वीर्य एकत्रण। फिर कहो गुरुजी स्पॉन स्पॉन्ज तो आया ही नहीं, यहां तो और ही कुछ था, तो कुछ नहीं था भाई, ये ये सेम ही बात आपको समझा दी ना, इसी को क्या कर दिया, स्पॉन्ज मेथड और स्पून मेथड का सिंपल लैंग्वेज ये भी आ सकती है एग्जाम में लिखी हुई। तो फटाफट आपको इसको भी लिख लो भाई, और साथ साथ ध्यान लगाते चलो। मैं कह रहा हूं ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत बाद में पड़ेगी नहीं आपको। ठीक है भाई, आगे चलते हैं फिर। अब अगला बात करेंगे अपन घोड़े में। घोड़े में अपन कैसे एकत्रित करेंगे। तो घोड़े की बात करूं तो घोड़ा भी क्या है, उन्हीं का भाई है। किसका, भेड़ का और किसका, अरे सही कह रहे हो, सांड का। तो इसमें भी कौन सा मेथड यूज कर लेंगे अपन, कृत्रिम योनि। इसीलिए मैं आपको ये क्या करता हूं, फटाफट लिखा देता हूं, क्योंकि सेम ही सेम चीज आ रही है बेटा, इसीलिए क्या हो गया आपका रिवीजन सा हो रहा है ये तो। ठीक है, अगर कोई चीज रिपीट आ रही है तो ऐसे नहीं कि गुरुजी क्या है, ध्यान रखो कि ये चीज पहले भी आ चुकी और पहले भी आ चुकी, तो यहाँ क्या है रिवीजन चल रहा है। यहाँ तो ए वी लिख देता हूं, यहाँ आर्टिफिशियल वेजाइना पिछले में लिख रखा है पूरा, इंग्लिश पढ़नी हो तो भाई देख लेना।
ठीक है, अब ये भी क्या है, सबसे सरल और सबसे ज्यादा काम में लिए जाने वाला वीर्य एकत्रण का तरीका, किसके अंदर, घोड़े के अंदर। ठीक है, तो सबसे सरल व सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला वीर्य एकत्रण का तरीका। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता आपको बता दिया एक, जिसमें वीर्य एकत्रण के अंदर आ सकता है। ठीक है, अब अपन बात करेंगे अगली कि गुरुजी आप ये बार बार में नाम ले रहे हो, ये कृत्रिम योनि, कृत्रिम योनि ये क्या है? तो आपको समझा ही दिया भाई, कृत्रिम योनि। तो इसमें एक क्वेश्चन और आ सकता है, देखो बार बार में आ रहा है कि सबसे सरल और सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला तरीका, इसका मतलब ये तो कंफर्म हो गया कि सबसे ज्यादा यही काम में लिया जाता है। तो बेटा अगर एक क्वेश्चन ऐसा ही और हो गया, वो क्या हो गया कि भारत में सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला वीर्य एकत्रण का तरीका कौन सा है? तो बेटा घोड़े में ये काम में ले रहे हैं, हैं? भेड़ में ये काम में ले रहे हैं, सांड में ये काम में ले रहे हैं, तो अपने आप ही ज्यादा होने वाला है। अब तो कुछ बच गए जैसे सुअर, तो सुअर का क्या है, यहाँ ज्यादा मेथड है नहीं, ठीक है, यहाँ आपके टॉपिक में इसमें है नहीं सुअर का। बाकी एक लाइन चाहे लिखना चाहो तो आप लिख लो यहाँ पे, क्योंकि सुअर का लेना देना है नहीं यहाँ पे कोई। इसमें भी क्या है, कृत्रिम योनि काम में लेते हैं और एक लेते हैं हैंड ग्लव्ड मेथड। ठीक है, तो यहां भी कृत्रिम योनि आ रही है, इसलिए क्या कर रहा हूं मैं, ये सब ज्यादा काम में लिया जाने वाला तरीका है। तो अगली बात करते हैं अपन, आपने लिख लिया ही होगा ये ऊपर वाला, ठीक है, लिख लिया तो फिर अपन आगे चलते हैं। बोले गुरुजी लिख लिया तो ठीक है भाई, चलो फिर आगे। अब अपन बात करते हैं भाई कृत्रिम योनि। तो आपको मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता ही दिया एक, क्या कि भारत में सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला वीर्य एकत्रण का तरीका है ये। क्यों है ये बताने की जरूरत है ही नहीं आपको। अरे सही कह रहे हो लाड लो, भारत में वीर्य एकत्रण के लिए सबसे ज्यादा काम में लिया जाने वाला तरीका है ये, क्योंकि घोड़े में भी ले रहे हैं, सांड में भी ले रहे हैं, भेड़ में भी ले रहे हैं, सूर में भी ले रहे हैं।
लिया जाने वाला तरीका है। अब अपन बात करते हैं, ये तो हो गई अपनी कृत्रिम योनि की बात, ठीक है। अब कृत्रिम योनि को बेटा जब भी अपन सीमन्स के लिए एकत्रित करते हैं ना, जब भी सीमन इकट्ठा करते हैं तो ऐसे नहीं कि किसी भी एंगल पे पकड़ लेंगे, उसको 45 डिग्री के एंगल पे पकड़ते हैं। लेकिन ये क्या है, आपको वैसे ध्यान रख लेना, इतनी इंपॉर्टेंट चीज है नहीं, इसलिए मैं फिर भी आपको कुछ चीजें एक्स्ट्रा है बोनस के रूप में बता देता हूं। लेकिन एक चीज जो इंपॉर्टेंट है वो एग्जाम में आपके आ सकती है कि जानवरों में कृत्रिम योनि के अलग अलग मॉडल होते हैं बेटा। मॉडल क्या है बेटा? अरे महिंद्रा का अलग मॉडल हो गया, ठीक है, और किसी को महिंद्रा का मॉडल पसंद है, किसी को क्या मॉडल पसंद है, तो भाई साहब ये कई मॉडल फेमस हो गए जो उन जानवरों के लिए बढ़िया रहे। तो जैसे वो भी आपको बता देता हूं मैं, जानवरों में कृत्रिम योनि के मॉडल। बोले गुरु जी इसमें भी क्या मॉडल बनाते, तो एक साथ बना देते। अरे नहीं लाड लो, हर जानवर के अंदर अलग तो टेम्परेचर चाहिए और अलग प्रेशर चाहिए। बेटा कोई भी जानवर है ना, वीर्य तभी स्खलित करेगा जब उसको वो प्रॉपर टेम्परेचर चाहिए और प्रॉपर प्रेशर मिलेगा। अगर हर जानवर का अलग अलग टेम्परेचर है तो एक जैसी अपनी उसके अंदर कृत्रिम वेजाइना नहीं यूज कर सकते, ठीक है। तो पहला क्या हो गया अपन इसके अंदर, पहली बात कर लेते हैं अपन सांड की, ठीक है। तो आपको पता ही है कि इसके अंदर क्या करते हैं अपन, एक डेनिस मॉडल होता है। बोले गुरु जी विदेशी नाम लाग गए, तो भाई साहब विदेशी नाम ही है ये, याद तो रख लोगे आप इसको। क्या हो गया ये डेनिस मॉडल है। दूसरा क्या है घोड़ा, वो क्या है उसके हैं मिसिसिपी मॉडल, ठीक है। बोले गुरु जी ये भी आता है क्या? तो बिल्कुल आता है लाड लो, पर ये क्या है आपको एक दो बार इसको ध्यान में रखना ही पड़ेगा, फिर तो अपने आप ही आपके ध्यान में रह जाएगा ये, ठीक है। अब बात करते हैं अपन कि कृत्रिम योनि की लंबाई और तापमान। क्यों? क्योंकि बेटा लंबाई तापमान बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूं ना, बार बार बता रहा हूं आपको। जैसे सुअर के अंदर बेटा प्रेशर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, लेकिन सुअर का अपना टॉपिक है नहीं है इसके अंदर, ठीक है, मिल्क के अंदर, तो इसलिए अपन सुअर के बारे में ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे नहीं। तो अब इसको लिख लिया होगा तो अगला चलते हैं अपन, इसमें करेंगे अपने कृत्रिम योनि की लंबाई और उसका तापमान।
लंबाई व तापमान। और ये आपको बताई दे कि बता क्यों रहा हूं, क्योंकि हर जानवर के अंदर अलग अलग टेम्परेचर चाहिए। इसका टेम्परेचर मेंटेन कैसे करते हैं बेटा, इसके अंदर गर्म पानी भर देते हैं अपन, ठीक है। इसकी वेजाइना की डिजाइन ऐसी होती है कि इसके अंदर गर्म पानी भर देते हैं, तो वो गर्म पानी उतने ही टेम्परेचर का भरेंगे अपन जितना टेम्परेचर उसको रिक्वायर्ड होता है, उसको आवश्यक होता है, ठीक है। तो इधर तो लिख लेते हैं अपन जानवर, इधर लिख लेते हैं कृत्रिम योनि की लंबाई, और यहां क्या लिख लेते हैं अपन, उसके अंदर कृत्रिम योनि के अंदर तापमान कितना होना चाहिए। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे सांड की, ठीक है, सांड की बात करेंगे। तो बेटा सांड के अंदर कृत्रिम योनि की लंबाई होती है 35 से 40 सेंटीमीटर, ठीक है। बोलो गुरु जी इसको याद कैसे रखना है, तो बेटा ये तो एक दो बार आपको देखना ही पड़ेगा। 35 से 40 सेंटीमीटर। और तापमान, तापमान बेटा इसका होता है उनचालीस से 41 डिग्री सेंटीग्रेड। दूसरी बात करेंगे अपन कृत्रिम योनि की, किसके अंदर, सही कह रहे हो, बिल्कुल सही सही चल रहे हो बेटा, घोड़े की, क्योंकि घोड़े के अंदर भी बहुत कृत्रिम योनि कृत्रिम योनि कर दिया था अपन ने। तो इसके अंदर तो बेटा घोड़े के अंदर क्या है, पेनिस की लंबाई थोड़ी ज्यादा होती है, तो इसीलिए इसके अंदर चौवन सेंटीमीटर की क्या होती है, आर्टिफिशियल वेजाइना की लंबाई कितनी होती है, चौवन सेंटीमीटर। और तापमान, तापमान भी बेटा इसके अंदर थोड़ा ज्यादा चाहिए, कितना, 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड। देखो अलग अलग तापमान है ना, ठीक है, तो ऐसे नहीं है कि कोई से कि किसी के अंदर भी अपन काम में ले लें। तीसरी अपन बात करेंगे बकरी की, ठीक है। तो बकरी के अंदर, तो बकरी का पेनिस बेटा छोटा होता है, इसलिए उसके अंदर लंबाई भी इसकी कम होगी, 20 सेंटीमीटर ही। और तापमान, तो तापमान में बेटा यहां कोई फर्क नहीं है, यहां तापमान जितना घोड़े के अंदर अपन ने तापमान यूज लिया था, जितना आर्टिफिशियल वेजाइना का तापमान था, उतना ही तापमान बकरी के अंदर भी उतना ही तापमान सेम टू सेम रहता है, ठीक है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें हो गई जो आप लिख लो, ठीक है। इसके बाद में आपको कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं वो आपको बताएंगे। बोलो गुरुजी ये तो लिख लिया, आगे बताओ। तो लाडलो सुनो फिर आगे। अब अपन ने वीर्य एकत्रित कर लिया, कौन से मॉडल के साथ किया वो भी हो गया। अब क्या करेंगे बेटा, इस वीर्य एकत्रित को प्रोसेस कर लेंगे, ठीक है, कि इसके अंदर स्पर्म सही तो है, हैं सही जितना अपने को नंबर चाहिए, जितने स्पर्म चाहिए उतने तो हैं, वो भी कर लिया। अपन ने एक स्ट्रा भी बना ली। अब क्या करेंगे, इसको अपन पैक करेंगे ताकि लंबे समय तक स्टोर रहे। और किसके अंदर करेंगे वो, हिमकृत करेंगे। तो किसके अंदर करेंगे बेटा वो, एल एन टू के अंदर। एल एन टू का फुल फॉर्म क्या है, लिक्विड नाइट्रोजन, तरल नाइट्रोजन। तो एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा एग्जाम में कि वीर्य को हिमशीतित करने के लिए कौन सा पदार्थ यूज करते हैं, हिमशीतित करने के लिए कौन सा करते हैं लाडलो, सही कह रहे हो। बोलो गुरुजी अभी तो बताया था, इतनी जल्दी ना थोड़ी भूल जाएंगे, तो भूलना तो है ही नहीं जब तक एग्जाम नहीं हो जाती, ठीक है। के लिए तरल नाइट्रोजन, और तरल नाइट्रोजन की कई जगह बेटा इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, एल एन टू। कई बार एग्जाम में एल एन टू भी पूछ लेता है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा काम में ले जाने वाला क्रायोजन है ये। ऐसे नहीं है कि बर्फ में रख देंगे, फ्रिज में रख देंगे। जाने वाला क्रायोजन है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन उठ रहा होगा, बोले गुरुजी नहीं उठ रहा, तो लाडलो उठा लो फिर कि अपन ने तरल नाइट्रोजन ही क्यों यूज किया भाई, है हिमशीतित करने के लिए अपन फ्रीज कर लेते, अरे डीप फ्रीज में तो बर्फ जम जाती है तो डीप फ्रीज यूज कर लेते, फिर तरल नाइट्रोजन ही क्यों यूज किया? तो बेटा ये बहुत ही माइनस में तापमान रख लेता है, और बहुत ही कितना, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और बर्फ बर्फ का भी कोई सीन नहीं है भाई साहब, ठीक है, बर्फ बर्फ भी नहीं जमती इसके अंदर, तो नहीं तो क्या करेगा, अरे बाहर बर्फ हुई और अंदर क्या होगी, अरे अंदर सीमन की भी बर्फ जम जाएगी, ठीक है, वो तो वहीं प्राण त्याग देगा। तो बेटा इसीलिए क्या होता है, लिक्विड फॉर्म में भी होता है, और उसका तापमान बहुत ही माइनस में, कितना, बहुत ही कितना, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के अंदर, अलग अलग एग्जामों में बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है ये। तो वीर्य को हिमशीतित करने के लिए तरल नाइट्रोजन का तापमान कितना होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। वीर्य को हिमशीतित करने के लिए तरल नाइट्रोजन का तापमान। अरे लाडलो, तरल नाइट्रोजन की कहानी ये होती है कि जब आपके, आपने एआई करता हुआ तो देखा होगा, मेरे को लगता है सबने करते हुए देखा होगा, तो उसके अंदर वो जार खोलता है ना, तो ऐसे भाप से निकलती है, धुआं से निकलती है। वो धुआं से क्या किसकी होती है, इसी तरल नाइट्रोजन की धुआं होती है वो, ठीक है। ये अगर आपने इसको खुले में छोड़ दिया ना तो ये उड़ जाएगी, ठीक है। तो इसका तापमान कितना है, ऐसा नहीं है कि कोई बर्फ बर्फ जमा के रखती हो। तो ये बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये हो गई अपन तरल नाइट्रोजन की बात, तो इसको फटाफट आप लिख लो, फिर चलते हैं अपन आगे, ठीक है। बोलो गुरुजी ये भी लिख लिया, तो फिर लाड लो अपने आगे चलते हैं। तो बोलो गुरुजी अगर अपन ने तरल नाइट्रोजन की बात कर ली, एक सौ माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड पे अगर आदमी को रख दें तो उसकी आइसक्रीम बन जाएगी, तो ये स्पर्म कैसे बच गया? तो बेटा एक बहुत ही प्यारी चीज होती है, उसका नाम है ग्लिसरॉल। बोले गुरुजी वही क्या जो मुंह के भी लगा लेते हैं कई बार, अरे लगा लेते हैं लोग, मुंह के भी लगा लेते हैं, तो बिल्कुल वही चीज है बेटा ये। तो ग्लिसरॉल क्या करती है बेटा, जो स्पर्म है उसको इंजरी लगाने से, उसको चोट आने से, कि कहीं उसकी पूंछ डैमेज नहीं हो जाए, उसका सर डैमेज नहीं हो जाए, उससे क्या करती है ग्लिसरॉल बचाती है, ठीक है, ताकि उसके अंदर आइस नहीं बने, बर्फ नहीं बन जाए, जम नहीं जाए स्पर्म, ठीक है। तो हिमशीतित वीर्य को चोट या इंजरी से बचाने के लिए जो अपन ने तरल नाइट्रोजन में रख रखा है ना सीमन, उसमें कहीं बर्फ नहीं जम जाए भाई, वीर्य को, अरे बर्फ जम जाएगी तो क्या ही काम करेगा फिर वो, चोट या इंजरी कह लो, इंजरी से बचाने के लिए क्या यूज करते हैं अपने, एक क्रायोप्रोटेक्टिव एजेंट यूज करते हैं, ठीक है, बचाने के लिए आवश्यक या इस्तेमाल किया जाने वाला एजेंट। अब ऐसे इतना इंग्लिश इंग्लिश देख के टेंशन डर मत जाया करो, ठीक है। कुछ भाई क्रायो, अरे और रह गया भाई क्रायो, क्रायो का मतलब क्या बेटा, ये बर्फ से संबंधित है। क्रायो प्रोटेक्टिव मतलब बचाएगा, ठीक है, ये तो हम पहले ही कह रहे हैं चोट या इंजरी से बचाएगा। और एजेंट, एजेंट मतलब क्या है कि भाई साहब एजेंट हो गया ना, नाम एक तरीके से किसको संबोधन के तरीके से यूज हो गया है, तो इसमें क्या है, ये क्रायो प्रोटेक्टिव एजेंट है, ये मतलब जो कम तापमान है उससे बचाएगा। उसका नाम क्या है, ग्लिसरॉल, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हो गई। अब एक चीज हो गई बेटा, ये स्ट्रो यूज करते हैं अपन, इन स्ट्रो के भी क्या नाम आते हैं? तो गुरुजी इसके भी नाम आते हैं। हाँ बेटा, ये भी अलग अलग साइज में होती है, एक बड़ी होती है, एक छोटी होती है और एक बहुत ही छोटी होती है। तो अपने क्या होगी, बाकी ज्यादा स्ट्रो से मतलब है नहीं अपने को, जो अपना काम का क्वेश्चन आएगा इंपॉर्टेंट में एग्जाम में पूछा जा सकता है वो क्या है कि सबसे ज्यादा काम में ली जाने वाली स्ट्रो कौन सी है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसका नाम क्या है, फ्रेंच मिनी है। तो क्या हो गया, फ्रेंच मिनी। तो ये एक क्वेश्चन हो गया, सबसे ज्यादा काम में ली जाने वाली स्ट्रो फ्रेंच मिनी, ठीक है। ये स्ट्रो क्या होती है, सबसे ज्यादा काम में ली जाती है। अब इसके अंदर वीर्य का, इसके अंदर होता कितना है वीर्य, तो बेटा बहुत ही कम वीर्य होता है, कितना, पॉइंट पच्चीस एम एल, यही लिख लो आप तो जीरो पॉइंट पच्चीस एम एल। बोलो गुरु जी सिर्फ इतना सा वीर्य है पूरे आदमी का निर्माण कर देता है, है पूरे जानवर का निर्माण कर देगा जिसके अंदर ढालेंगे। अरे बेटा एक ही काफी होता है, ये तो इतना तो ढाल रहे हैं ना अपन, तो बहुत ही कम होता है। कितना होता है, पॉइंट पच्चीस एम एल होता है। अब बोलो गुरुजी जब वो डॉक्टर आता है यही करने, तो आते ही कहता है कि साहब थोड़ा सा पानी गर्म कर लाओ, है, फिर वो स्ट्रो क्या करता है, उस पानी के अंदर डाल देता है। तो वो क्या सिस्टम है, वो क्या करता है, तो बेटा उसको बोलते हैं अपन थाविंग प्रोसीजर बोलते हैं। क्या होता है कि बहुत ही कम तापमान पे रख रखा है अपन ने इसको, लिक्विड नाइट्रोजन, तरल नाइट्रोजन पे रख रखा है, ठीक है। तो अगर इतने ही तापमान पे सीधा ही अपन थोड़ी ना डाल देंगे, क्योंकि तो जमे पड़े हैं, ये तो बिल्कुल ठंड से ठिठुर रहे हैं, तो इनको गर्म करेंगे पहले कि भाई साहब जाग जाओ, अब तुम्हारा काम वापस शुरू होने वाला है। तो क्या करते हैं अपन इसको, अपन इसको 37 डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि बॉडी का, शरीर का तापमान होता है, उतने तापमान पे अपन पहले इसको लेके आते हैं। और कितनी देर के लिए, 30 सेकंड के लिए। तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट ये भी हो गया कि हिमशीतित वीर्य के लिए थाविंग तापमान कितना होता है। थाविंग तो समझ गए आप क्या होता है, हिमशीतित वीर्य के लिए थाविंग तापमान कितना हो गया लाडलो, सही कह रहे हो, बोले गुरुजी अभी तो बताया आपने, ये तो हमें याद भी हो गया, कितना, 37 डिग्री। और कितनी देर के लिए रखते हैं अपन, सिर्फ 30 सेकंड के लिए। और 30 सेकंड बाद तो क्या करता है, ये दौड़ने लग जाता है, फिर तो क्या करेगा, ये जाके अंडे से मिल जाएगा और बच्चे का निर्माण कर देगा, ठीक है। तो ये फटाफट लिख लो लाड लो, ठीक है, अब बोलो गुरुजी आपने स्ट्रा भी निकलवा दी, ठीक है, स्ट्रा निकल के क्या किया आपने, पानी मंगवा के उसको वापस दौड़ाने के लिए तैयार भी कर दिया स्पर्म को। अब क्या करोगे? अब बोलो बेटा, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट अपन कर रहे हैं ना शुरू में, वो कृत्रिम गर्भाधान, कृत्रिम गर्भाधान, तो बेटा अब करेंगे अपन एआई। लेकिन ऐसे नहीं कि क्या मतलब एआई करने का भी क्या होता है कि स्पेशल तरीका होता है, ठीक है। बोलो गुरु जी क्या स्पेशल होता है? डॉक्टर आता है, ठीक है, उसके गुदा मार्ग में हाथ देता है, ठीक है, वेज और योनि से क्या करता है, जो एआई गन आती है उसको ढालता है और कर देता है एआई। तो बिल्कुल सही कह रहे हो आप लाडलो, गाय भैंस के अंदर होती भी ऐसी है। तो अपन ने क्या किया, हाथ किसमें डाला, एक तो एक डॉक्टर हाथ क्या करता है, गुदा मार्ग में डालता है, और दूसरा क्या करता है, जो एआई गन होती है उसको योनि में डालता है। तो इसको बोलते हैं रेक्टोवेजाइनल मेथड, ठीक है। तो गाय भैंस में आपने खूब देखा होगा, तो इसका क्या नाम हो गया, विभिन्न जानवरों में कृत्रिम गर्भाधान का तरीका। आपने देख सारा रखा है, बस आपको नाम नहीं पता। बोले गुरुजी सही कह रहे हो, तो सारा देख रखा है हमने गांव में, ठीक है। तो पहले किसकी बात कर ली अपन ने, गाय और भैंस की। और गाय भैंस के अंदर कैसा बता दिया, एक हाथ किसमें, रेक्टम में, गुदा मार्ग में, ठीक है। तो गुदा मार्ग मतलब रेक्टो, मतलब अपन रेक्टम की बात करें और उसको इंग्लिश में रेक्टो बोल देते हैं, रेक्टम बोल देते हैं, तो इतनी डरने वाली बात नहीं है। और दूसरा योनि को क्या बोल देते हैं, वेजाइना, तो वेजाइनल मेथड। एक हाथ दिया अपन ने गुदा मार्ग में और एआई गन किससे दिया अपन ने, वेजाइना से, तो बस इसको क्या बोल दिया, रेक्टोवेजाइनल मेथड बोल दिया, ठीक है। अब बात करते हैं अपन घोड़ी के अंदर। तो बेटा घोड़ी में ऐसा नहीं होता, घोड़ी में ऐसा नहीं होता कि कहीं आप एआई करते टाइम क्या हुआ, मतलब घोड़ी में तो गुरुजी हमने देखी भी नहीं। अरे तो मैं बताता हूँ लाड लो, घोड़ी में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। घोड़ी के अंदर गुदा मार्ग में हाथ देने की जरूरत नहीं होती। घोड़ी में सिर्फ वेजाइना के अंदर अपन क्या करते हैं, गन पास करते हैं। तो क्या हो गया, वेजाइनल मेथड हो गया, ठीक है। तीसरी क्या अपन बात करेंगे, भेड़ बकरी। बोलो गुरुजी भेड़ बकरी में भी होती है क्या यही? अरे बिल्कुल लाड लो, अब तो बहुत ही कॉमन होने लग गई, ठीक है। तो इसके अंदर कैसे करते हैं, तो बेटा इसके अंदर करते हैं वेजाइनल स्केपुलम मेथड।
ये क्या होता है? अरे बेटा ये क्या होता है, ये वेजाइना को एक खोलने का यंत्र होता है स्केपुलम, ठीक है। अब इतनी छोटे जानवर के अंदर अपन एआई कैसे करेंगे, अपने को पता ही नहीं है सीमन छोड़ना कहाँ पे है। तो क्या करते हैं, एक यंत्र आता है, एक उपकरण आता है, उसको स्पेकुलम बोलते हैं। उस स्पेकुलम को अपन क्या करेंगे, वेजाइना के अंदर ढालेंगे थोड़ा सा, और उसको जैसे दबाएंगे ना तो अंदर का वेजाइना का सारा सिस्टम दिखने लग जाएगा अपने को, और उससे अपन गन पास कर देंगे, और गन पास कर देंगे तो फिर आगे ले जाके जहां अपने को सीमन छोड़ना है वहां अपन सीमन छोड़ देंगे। तो वेजाइनल स्पेकुलम क्या है, ये एक उपकरण है, ठीक है। तो इसका मेथड कौन सा हो गया, वेजाइनल स्केपुलम मेथड, ठीक है। तो ये कृत्रिम गर्भाधान के तरीके हो गए, इसको फटाफट क्या करो आप लिख लो, ठीक है। तो बेटा इसको जैसे आपने लिख लिया तो समझो आपने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक अपना जिसका नाम था कृत्रिम गर्भाधान, ठीक है। और उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज और लिख लो आप कि सीमन कहां डिपॉजिट करते हैं, या आप हिंदी में लिख लो वीर्य कहां डालते हैं अपन, किस भाग में डालते हैं एआई के अंदर। तो बेटा गर्भाशय के अंदर वीर्य डालते हैं। मैंने कहा था ना सही जगह पर, सही जगह का मतलब यही है कि कहां पे, गर्भाशय में। ऐसा नहीं है कि उससे पहले बेटा सर्विक्स आती है, योनि आती है, तो उनके अंदर नहीं डालते, उनके अंदर डालेंगे तो बाम बनेगा नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि वीर्य अपने कहाँ डालते हैं, तो गर्भाशय के अंदर डालते हैं। तो ये अपना क्या होगा, एक टॉपिक कंप्लीट हो गया जिसका नाम था आर्टिफिशियल वेजाइना। बोलो गुरुजी बहुत ही कम टाइम में मजे मजे में तो अपना टॉपिक पूरा हो गया। तो लाड लो, बिना समय गंवाए अपने अगले टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है। उसका नाम क्या है, प्रेग्नेंट एनिमल मैनेजमेंट। कि जो एनिमल प्रेग्नेंट होता है उसका मैनेजमेंट अपने को कैसे करना है, ठीक है। तो वो अब क्या करते हैं, आज तक आप यहीं तक पढ़ लो, अगला टॉपिक अपन उसको अलग सेपरेट क्लास के अंदर कर लेंगे, ठीक है, जिससे आपको पूरा आसानी से समझ में आ जाएगा एक ही टॉपिक। आपको यहां तक अच्छे से समझ में आ गया होगा, उम्मीद है, और आ गया होगा, बोलो गुरुजी अच्छे से समझ में आ गया, तो लाड लो, अच्छे से समझ आ गया तो मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.